स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं director of education GNCT of Delhi की वर्कशीट नंबर 41 जो कि क्लास नाइन्थ के लिए है। सब्जेक्ट आपका मैथ्स है, डेट है जिसकी 18 October 2021। आप अपना नेम एंड अपनी क्लास की जगह नेम लिखेंगे। आज हम हिस्टोग्राम के बारे में पढ़ेंगे। हिस्टोग्राम एक फॉर्म ऑफ रिप्रेजेंटेशन है, जैसे हम बार ग्राफ का करते हैं वैसी है, पर ये हम कंटिन्यूस क्लास इंटरवल के लिए यूज़ करते हैं। बार ग्राफ हमारा नॉन कंटिन्यूस के लिए होता है, पर ये हमारा कंटिन्यूस के लिए होता है। Consider the given frequency distribution table representing the weight of 36 student of class. ये 36 स्टूडेंट ऑफ क्लास के वेट को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो आपको फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल को देखना है और आंसर करना है। तो आपको वेट दे रखे हैं, यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट दे रखे हैं, टोटल 36 स्टूडेंट है। तो आप में देखिए 30.5 से 35.5, इसमें 5.5, इसमें 5 का डिफरेंस है। 35.5 से हम 40.5 पे जाएंगे तब भी 5 का डिफरेंस, तो हमारी हर में 5 का डिफरेंस है, तो ये हमारी क्या होगी, कंटिन्यूस क्लास इंटरवल हो गया। तो हम इसे रिप्रेजेंट करना सीखते हैं। तो ये आपको ग्राफिकली कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, represent the data on the horizontal. हम डाटा को जो वेट है हमारा उसे हॉरिजेंटल पे सूटेबल स्केल के साथ उसे रिप्रेजेंट करेंगे। एक सेंटीमीटर का हम पाँच के जी ले लेंगे। Also the first interval is strong from thirteen point five not zero, और जो हमारा फर्स्ट इंटरवल है वो 13.5 से स्टार्ट होगा, ज़ीरो से स्टार्ट नहीं होगा। We show it graph by marking a kink break on the axis. Second है we represent the number of student frequency on vertical axis, यानी वर्टिकल में हम क्या रिप्रेजेंट करेंगे, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स रिप्रेजेंट करेंगे एक सूटेबल स्केल्स के साथ। सिंस the, तो आप देखिए आपकी जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है वो 15 है, यानी एट लास्ट आपका सबसे ज़्यादा कितने स्टूडेंट है, 15 स्टूडेंट है, तो हमारी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी 15 है। तो we need to choose scale to accommodate the maximum frequency, यानी हमें एकोमोडेट एक मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी तक का स्केल लेना है। थर्ड आपका क्या करना है, वी नाउ ड्रॉ रेक्टेंगल्स, हम रेक्टेंगुलर बार्स ड्रॉ करेंगे अब with equal to the equal size and length according to the frequency, यानी उनकी लेंथ कैसी होगी, फ्रीक्वेंसी के अकॉर्डिंग होगी, कॉरस्पॉन्डिंग क्लास इंटरवल होगी। जैसे for example rectangle of the class interval is 13.5 से लेके 35.5, तो जिनमें विथ कितनी है 1 सेंटीमीटर की है और लेंथ 4.5 सेंटीमीटर की है। फोर्थ हम इसी वजह से जो ग्राफ है उसे शो करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने इसमें वेट केजी में लिखा, यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लिखा। तो यहाँ पे हमने 13.5 से स्टार्ट करा, तो इसमें हमें आप टेबल के साथ देखेंगे तो 13.5 में 13.5 से लेके 35.5 में हमारे नाइन स्टूडेंट हैं, इसमें हमारे सिक्स स्टूडेंट हैं, तो हम थर्टी पॉइंट फाइव को थर्टी फाइव पॉइंट फाइव तक लेंगे तो इसमें हमारे कितने आने चाहिए, एट और टेन के बीच में नाइन स्टूडेंट आएंगे। फिर थर्टी फाइव पॉइंट फाइव फाइव को हम फोर्टीन पॉइंट फाइव तक लेंगे तो इसमें हमारे सिक्स स्टूडेंट, तो यानी सिक्स पे आना चाहिए। जैसा हम बार ग्राफ बनाते हैं सेम वैसे ही, बट ये हमारे एक दूसरे से अटैच होते हैं। बार ग्राफ हम गैप में बनाते हैं, पर ये हिस्टोग्राम हम अटैच होते हैं हमारे। Observe that since there are no gap in between consecutive rectangle, अब देखिए इसमें कोई गैप नहीं है कंसेक्यूटिव रेक्टेंगल में। The resultant graph appears like a solid figure, ये एक हमारा पूरा एक सॉलिड फिगर की तरह लग रहा है, आप देख सकते हैं। This is called a histogram, इसे ही हम हिस्टोग्राम कहते हैं, which is a graphical representation of a group frequency distribution with continuous classes. ये हमारी एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है group frequency distribution with continuous class के साथ। Also like a bar graph, width of bar graph is a significant role on its construction. यानी अब बार ग्राफ में हम देखें तो उसकी जो विड्थ होती है वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट करती है। इसमें आप देखिए इसमें कितने की विड्थ है, वन, वन सेंटीमीटर की। अब यहाँ पे आपको क्वेश्चन दे रखा है, let us try to solve our self, तो इसमें आपको खुद सॉल्व करना है। A random survey of the number of children of various groups playing in a park was found as mention in right side. यानी आपको एक रैंडम सर्वे दे रखा है जिसमें जो बच्चे पार्क में खेल रहे थे उनकी एजेस दे रखी है और चिल्ड्रंस के दे रखे हैं। यानी एक से दो साल के बच्चे पाँच बच्चे थे, दो से तीन साल के बच्चे तीन थे, तीन से पाँच साल के बच्चे छः थे, पाँच से सात बारह, सात से दस नौ साल नौ बच्चे थे, दस से पंद्रह के साल के बच्चे दस थे और पंद्रह से सत्रह साल के बच्चे चार थे। आपको एक हिस्टोग्राम ड्रॉ करना है इस डाटा को रिप्रेजेंट करने के लिए और how many childrens are of age below five years, यानी पाँच साल से छोटे कितने बच्चे थे। तो आप पहले ही क्वेश्चन का तो आंसर यही कर सकते हैं, पाँच साल से छोटे कितने थे, एक साल से लेके पाँच साल के तक के बच्चे, यानी पाँच तीन और छः। तो पाँच तीन और छः को प्लस करेंगे तो आपका आ जाएगा चौदह। तो इसमें आपका क्या आ जाएगा, फोर्टीन चिल्ड्रन सिर्फ थे जो पाँच साल से छोटे थे। अब आपको हिस्टोग्राम रिप्रेजेंट करना है तो इसका आंसर करेंगे आप। तो जो आपकी जो टेबल दे रखी है उसे आप सबसे पहले टेबल बनाएंगे, हिंदी वाला नहीं लिखेंगे आप, लिखेंगे ages in years, number of childrens, width of the class और लेंथ ऑफ द रेक्टेंगल। आपने देखा ये जो था आपका कभी एक से दो, इसमें एक ही डिफरेंस है, इसका हम डिफरेंस देखेंगे तो तीन से दो एक होगा, पाँच से दो तीन करेंगे तो दो आ जाएगा आपका। तो आप देखिए ये कंटिन्यूस क्लास नहीं है, अगर हमारा बराबर आता दो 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 या एक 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 आता तो हमारा कंटिन्यूस क्लास होता, पर ये हमारा नॉन कंटिन्यूस है क्योंकि इसमें हमारा जो ये है क्लास इंटरवल है वो बराबर नहीं है। तो आप इसमें इन इसे सबसे पहले बराबर करेंगे। नंबर ऑफ चिल्ड्रंस एक से दो में कितने हैं, पाँच बच्चे हैं, विड्थ कितनी आ गई, दो में से एक घटाएंगे तो एक आएगी। तो आए लेंथ ऑफ द रेक्टेंगल हम कैसे निकालेंगे, जो हमारी नंबर ऑफ चिल्ड्रंस है उसे डिवाइड करेंगे विड्थ से और मल्टीप्लाई करेंगे वन से, तो हमारा फाइव ही आएगा। वन से वन कट गया, फाइव आ गया हमारा।
थ्री में से टू माइनस करेंगे तो हमारा वन आ जाएगा। और नंबर ऑफ़ चिल्ड्रन दो से तीन साल के तीन थे। तो नंबर ऑफ़ चिल्ड्रंस लिखेंगे विथ लिखेंगे मल्टीप्लाई कर देंगे वन से तो थ्री आएगा। फाइव में से ऐसे ही करेंगे तो फाइव तीन से पाँच साल के बच्चे छः थे विथ कितनी आ गई? दो सिक्स अपॉन में टू तो ये हमारा थ्री आ जाएगा। ऐसे ही पाँच से सात साल के बच्चे बारह थे हमारे, और इसकी विथ हमारी दो आ गई, सात में से पाँच घटाएँगे तो दो। नंबर ऑफ़ चिल्ड्रंस डिवाइड कर देंगे टू से, और क्योंकि ये हमारी विथ है मल्टीप्लाई करेंगे वन से सिक्स आ जाएगा। इसमें हमारा थ्री आ जाएगा, इसमें हमारा टू आ जाएगा, और इसमें हमारा फिफ्टीन बाई सेवनटीन में फोर चिल्ड्रन से टू डिफरेंस आया तो इसमें टू आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं, ये हमारी अब कंटिन्यूस हो गई है। अब हम इसे ग्राफ पे शो करेंगे तो आप पूरा ग्राफ ऐसे देखेंगे। पूरा ग्राफ देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। आप साइड में लिखेंगे नंबर ऑफ़ चिल्ड्रंस, यहाँ लिखेंगे एजेस इन ईयर्स। अब आप देखेंगे ये आपका हिस हिस्टोग्राम बनेगा। तो हमें सबसे पहले रिप्रेजेंट करना था एक से दो साल के बच्चे जो कि हमारे पाँच है। तो एक से हमारा दो साल के बच्चे यहाँ पे पाँच पे आ जाएगा। यहाँ पे नंबर ऑफ़ चिल्ड्रंस, यहाँ पे एजेस, एक से दो साल के बच्चे हमारे पाँच हैं। दो से लेके हमारे तीन साल के बच्चे तीन हैं और ती, तीन से लेके पाँच साल के बच्चे हमारे तीन ही हैं। तीन और पाँच से लेके हमारे पाँच से लेके सात साल के बच्चे हमारे पास छः हैं। सात से लेके दस साल के बच्चे हमारे पास तीन हैं और इसमें आप देख सकते हैं दस से लेके पंद्रह साल के बच्चे हमारे पास इसमें दो हैं और पंद्रह से लेके सत्रह साल के बच्चे हमारे पास इसमें दो हैं। तो आप इसे कर लेंगे। अकॉर्डिंग टू द हमने इसे, इसके अकॉर्डिंग जो हमारे ये है, इसके अकॉर्डिंग हमने इसे कर लिया। आज की जो आपकी वर्कशीट थी वो कंप्लीट होती है और आपका जो सेकंड है उसमें फोर्टीन चिल्ड्रंस आ जाएगा तो आप उसमें फोर्टीन चिल्ड्रंस लिख लेंगे। आज की आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। Thanks for watching, bye bye guys.